जी पार्ट टू शुरू हो गया। अच्छा चलें स्टेप बाय स्टेप ना, यहाँ तक तो कुछ कर लिया होगा। अब इधर देखें, मैंने डिस्पोज होने वाले बिल्डिंग की डेप्रिसिएशन निकालनी है। अब वो बिल्डिंग की कॉस्ट कितनी थी मेरी बला से, बुक वैल्यू मुझे क्या ज़रूरत, रीवैल्यू होकर सारी बिल्डिंग्स एक सौ उनचास पे पहुंच चुकी हैं, जिनमें डिस्पोजल वाली इकतीस इशारिया नौ दो पर पहुंची हुई है। तो ये इकतीस इशारिया नौ दो, thirty one point nine two जो है ये रीवैल्यूड अमाउंट है। इसको हमने डिवाइड करना है ट्वेंटी वन ईयर्स से। किससे जी? ट्वेंटी वन ईयर्स से। लेकिन इससे क्या होगा, इससे पूरे साल की डेप्रीसिएशन निकलेगी। इसी को, इसीलिए तो इसको अलग किया है कि इसको हम पूरा साल, इस बिल्डिंग को पूरा साल डेप्रीशिएट नहीं कर सकते। ये एनुअल डेप्रीसिएशन आएगी, हम इसको क्या करेंगे, सिक्स बाय ट्वेल्व। जी बोले पॉइंट सेवन सिक्स, ये डेप्रीशिएट हो गई पॉइंट सेवन सिक्स से। अब मसला क्या है अगला, आपको पता है रीवैल्यूएशन अपवर्ड हो तो डेप्रिसिएशन आम हालात से ज़्यादा आती है, यानी इंक्रीमेंटल होती है, और इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन की एंट्री डेप्रिसिएशन के साथ ही करनी पड़ती है। अब ये बिल्डिंग अलग से करके छः महीने डेप्रिशिएट की है, तो ये बिल्डिंग भी तो इन्हीं में पड़ी है, तो अगर सब बिल्डिंग्स पे ये सरप्लस आया है तो इस पे भी तो आया होगा। इसका सरप्लस कहाँ से निकलेगा? इन दोनों के कंपैरिजन से यही बैलेंसिंग इधर सरप्लस आ जाएगा। तो इस अकेली बिल्डिंग का सरप्लस कितना बना,
Four point
four point two zero. ऐसा ही है, ये एक सौ अड़तीस में सत्ताईस इस बिल्डिंग का था, एक सौ उनचास में इकतीस समथिंग इस बिल्डिंग का था, डिस्पोजल वाली का। इस ग्यारह के सरप्लस में चार इशारिया दो इसका है। तो चार इशारिया दो को क्या करेंगे अब, चार इशारिया दो को भी क्या करेंगे, डेप्रिशिएट कह लो, कह लो, कह लो, कोई मसला नहीं है, डेप्रिशिएट ही होता है, मतलब इंक्रीमेंटल डेप्रिशिएट, उसको भी कम कर रहे होते हैं, खत्म कर रहे होते हैं, ठीक है। तो कितना है जी, four point two divided by twenty one years, तो ईयर से डिवाइड करेंगे तो पर ईयर डेप्रिसिएशन आएगी ना, ठीक है, twenty one years into six by twelve, ji point one, ठीक है। इसको छोड़ो, मुझे पहले ये निकाल दो अब आप लोग, बाकी बिल्डिंग्स की बारह महीनों की डेप्रिसिएशन जल्दी करो। इसको छोड़ो, बुक वैल्यू बाद में देखते हैं, पहले ये निकालो। निकालते हुए नहीं, जगह छोड़ देना, दो लाइनें छोड़ दो वर्किंग के लिए और बस। ये लिखा हुआ है ना नीचे, दो लाइनें खाली और ये अगली, अगला काम करो। देखो सही निकालते हो या नहीं, निकाल के रखो सब बच्चे, सब बच्चे अपना अपना आंसर निकाल के रखो, फिर देखते हैं। बहुत सारी बिल्डिंग्स थी, एक बिक गई तो बाकी जो पड़ी हैं उनकी तो डेप्रिसिएशन होगी ना पूरे साल।
जी कुछ किया दिमाग ने, कुछ कर लिया, चलो और नहीं तो। इधर देखो भाई, सारी बिल्डिंग्स की रीवैल्यूड अमाउंट है एक सौ उनचास, जिसमें से इकतीस वाली डिस्पोज हो रही है, तो इसको अलग करके डेप्रिशिएट कर लिया, लेकिन बाकी बिल्डिंग्स कैसे निकलेंगी, बाकी बिल्डिंग्स की रीवैल्यूड अमाउंट कैसे निकलेगी, एक सौ उनचास में से इसको माइनस कर दो, तो one forty nine point nine four minus thirty one point, ये जो भी आता है वो रिमेनिंग बिल्डिंग्स की रीवैल्यूड अमाउंट है। इसको डिवाइड कर दोगे ट्वेंटी वन ईयर्स से और इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व नहीं करना, सिक्स बाई ट्वेल्व नहीं करेंगे, ठीक है। अगली बात, सरप्लस के साथ भी तो वही करना है। सारी बिल्डिंग्स का सरप्लस कितना, इलेवन पॉइंट सेवन सिक्स, बिकने वाली का सरप्लस फोर पॉइंट टू, जिसको अलग करके हमने कर भी दिया ट्रांसफर, तो जो बाकी बचेगा वो बाकी सारी बिल्डिंग्स का है जो सारा साल इस्तेमाल हुई, तो उसको डिवाइड करोगे इक्कीस से और इसको छः बटा बारह करने की ज़रूरत नहीं है। जी आंसर बताएं। Five point six two point three six. अब रह गई बात बुक वैल्यू ऑफ डिस्पोजल। तो डिस्पोजल की बुक वैल्यू यहाँ से माइनस क्यों करते हैं? मैंने कहा क्योंकि ये वर्किंग किस पे बन रही है, बुक वैल्यू पे ना, ठीक है। तो बुक वैल्यू ऑफ डिस्पोजल कैसे निकलेगी, सोचे सोचे, कोई फिगर आप ही निकालें, सारा काम आप ही कर रहे हैं आज, क्योंकि ये काम किया है ना एफ आर वन में, तो रिवीजन है ज़रा। एफ आर टू को देखो तो आगे खाली खाली पड़े अभी, वो खाने ही खाली पड़े, वो तो अभी करते हैं, वो तो मैंने सिखाना है, ये तो आपको आता है, बस ये वर्किंग अलग से नहीं की, ज़रा यहाँ पे ही शॉर्टकट लगा लिया। भाई कह रहे हैं थर्टी वन पॉइंट वन सिक्स, यही है, अभी एक जवाब आया है, यस सर यही है, वही जवाब भी आया है, सब बाकी भी कर लें, वो बड़ी सिंपल सी बात है। इकतीस इशारिया इस, इस, इस में से निकालना है ना, इसमें से इकतीस इशारिया नौ दो निकालना था, लेकिन नौ, इकतीस इशारिया नौ दो में से कुछ पहले ही निकल गया है, तो इसलिए मैंने क्या कहा, यहाँ पे क्या लेना है आपने, बुक वैल्यू। अब बुक वैल्यू कैसे निकलेगी, thirty one point nine two minus point seven six. क्या किया हमने, revalued amount less accumulated depreciation. जो इस दिन रीवैल्यू हुआ तो सारी डेप्रिसिएशन वैसे ही ट्रांसफर होकर एलिमिनेट होकर नील हो जाती है ना, और बोलो तो इस दिन तो कोई डेप्रिसिएशन नहीं पड़ी थी, फिर सिर्फ ये छः महीनों की डेप्रिसिएशन एक्यूमुलेटेड पड़ी हुई है। तो बुक वैल्यू थर्टी वन पॉइंट, यानी अल्टीमेटली वो पूरा thirty one point nine two ही निकला है, लेकिन चूँकि एंट्रीज करनी होती हैं, डेप्रिसिएशन की अलग एंट्री करनी है, अलग से ही दिखाना पड़ता है इसको, यही सही है, लेकिन एसेट पूरे का पूरा निकल गया अब यहाँ से। ये डेप्रिशिएट होकर कम हो गया था ना, यानी इसमें कितना पड़ा था इकतीस इशारिया नौ दो, कितना कम हो गया डेप्रिसिएशन की वजह से पॉइंट सेवन सिक्स, तो कितनी बुक वैल्यू बच गई इसकी थर्टी वन पॉइंट वन सिक्स, वो माइनस कर दिया। ऐसे ही
Four point two.
Four point two surplus था इसका, पॉइंट वन हम ट्रांसफ़र कर चुके रिटेन्ड अर्निंग में, बाकी भी अब कर देंगे ट्रांसफ़र जी Four point One nine.
Four point one nine. One nine.
ठीक है जी, तो हमारे पास बुक वैल्यू आ गई इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह पर कितनी जी, one forty nine minus this minus this minus this is equal to
Four.
एक सौ बारह। भाई क्या कह रहे थे पता नहीं, दीवाने हुए हुए हैं बस।
Point four चार
एक सौ बारह इशारिया चार बस, और आगे सेवन पॉइंट वन।
और सेवन पॉइंट वन
जी कोई क्वेश्चन है तो बिल्कुल पूछ सकते हैं आप, तसल्ली से देख लें, कोई मसला नहीं, ताकि मैं फिर अब नया वाला काम भी करूँ ना। अच्छा जी इधर देखें ज़रा, कोई क्वेश्चन नहीं है, कोई मसला तो नहीं है इसमें किसी कैलकुलेशन में?
सेवन टू है।
सेवन पॉइंट,
Devaluation surplus two.
ओ ये तो आपका मसला है ना, मैंने कहा क्वेश्चन तो नहीं है। अच्छा कोई क्वेश्चन नहीं, कैलकुलेशन। जी बेटा,
सर ये डिवैल्यूएशन से पहले वाली अमाउंट है, ये जो रेड से बुक वैल्यू, ये जो रेड से आपने लिखा ऊपर जो रेड, ऊपर जो रेड से लिखा।
कौन सी बेटा? ये वो कह रहा था, सवाल पढ़े तो सवाल पढ़ते हैं ना, सवाल में कहता है तीस जून पे हमने या यकम जुलाई पे हमने one of the building costing तैतीस, कॉस्ट इसकी तैतीस थी, वॉज सोल्ड फॉर तीस। ठीक है, अब हमारे पास तो सारी बिल्डिंग्स की कॉस्ट है ही नहीं, शायद है लेकिन हम उधर से चले ही नहीं, हम कहाँ से चले हैं, इनको नेट करके बुक वैल्यू से। तो शुक्र है उसने बुक वैल्यू भी बता दी है। क्या कहता है, ऑन यकम जनवरी चौदह W D V before revaluation, book value before revaluation और revalued amount of sold building amounted to सत्ताईस एंड इकतीस। मतलब ये कॉस्ट और ये बुक वैल्यू नेट की हमने, तो सारी बिल्डिंग्स की ओपनिंग डेट पर क्या आ गई, ओपनिंग बुक वैल्यू। ऐसे ही है, ये सबकी है। इसको नेट करके आंसर क्या आया हुआ है जरा बताना जरा। वन फोर्टी कितना है, ऊपर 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 वन थर्टी कितना है, वन थर्टी वन एट, ठीक है ना। ये है बुक वैल्यू बिफोर रीवैल्यूएशन सब बिल्डिंग्स की। वो कह रहा है इसमें सत्ताईस पड़ा है बिकने वाली का, और सब बिल्डिंग्स की रीवैल्यूड अमाउंट है एक सौ उनचास या नौ चार, वो कह रहा है इसमें इकतीस पड़ा है बिकने वाली बिल्डिंग का। सिंपल। तो इसी तरह हमने ये कहा कि जब ये बुक वैल्यू निकाल ली थी ना, कॉस्ट को फिर हमने छोड़ दिया ना, बुक वैल्यू से सवाल शुरू किया था ये, ये नेट करके। तो बुक वैल्यू एक सौ अड़तीस में बिकने वाले की यकम जनवरी चौदह पे उसने क्या कहा है, बुक वैल्यू कितनी है, और इसमें बिकने वाले की रिवैल्यू अमाउंट कितनी है। तो फिर इसको अलग कर लिया हमने, ये डिस्पोज होने वाले को, और इसी को आगे यूज कर रहे हैं। फिर इसको डेप्रिशिएट भी करेंगे छः महीने, और इसके सरप्लस को ट्रांसफर भी करेंगे छः महीने, और फिर इसको निकाल के फेंक देंगे और बाकियों को, बाकियों को पूरा साल डेप्रिशिएट कर देंगे। जी
सर ये फोर पॉइंट वन है नाइन नहीं है।
अच्छा,
ऊपर आपने फोर पॉइंट टू ज़ीरो लिखा था तभी आया।
फोर पॉइंट टू में से पॉइंट वन निकले तो क्या आता है, फोर पॉइंट वन ही आता है, सही।
फोर पॉइंट वन।
तो क्या
फिर ऊपर फोर पॉइंट टू लिखी ऊपर भी
ये ये ज़ीरो है ना बेटा,
तभी वो वन नाइन आ रहा था।
क्या बहस, कैसी बात कर रहे हैं बेटा आप। Four point two zero minus four point two zero minus, फिर इसके आगे भी ज़ीरो ही है, ये आंसर यही आएगा।
सिर्फ गाने फिर भी है।
ऐसे ही यार, कोई बात नहीं, बच्चों को हो जाता है कभी, सुबह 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 से कॉस्ट पढ़ रहे होते हैं कुछ बच्चे। अच्छा जी जी चलें आगे। अच्छा अच्छा जी, मैं आपको कुछ रिवाइज और करवाना चाह रहा था, छोटा सा एक। एक तो ये रिवीजनें बड़ी हो रही हैं, है ना। एफ आर वन सही से पढ़ ही लेते यार, अब ख्याल आ रहा है, पास तो कर लिया पर। जी डिस्पोजल की जर्नल एंट्री तो याद होगी, डिस्पोजल की जर्नल एंट्री याद है? अच्छा, कॉस्ट मॉडल में भी और रीवैल्यूएशन मॉडल में भी, दोनों में याद है। चलो छोड़ो कोई नहीं, मैं याद करा देता हूँ, खैर है। मुझे बताओ कि डिस्पोजल की जर्नल एंट्री होती क्या थी? सादा अल्फाज में सिर्फ यही बात कर देता हूँ अब, ठीक है। फिर अगली बात मैं कॉस्ट मॉडल ही होता था ना वो, ठीक है। डिस्पोजल की जर्नल एंट्री कैसे करते थे, कुछ याद हो आपको? जी, accumulated depreciation debit, cash debit और एसेट क्रेडिट, दरमियान में गेन लॉस भी आ सकता है, गेन लाएँ लॉस लाएँ, आज तो गेन ही ले आए ऐसे ही, ठीक है जी। मैंने कौन सा फिगर लिखनी है। अच्छा, अब एसेट अकाउंट में से जाने वाले एसेट की कॉस्ट निकला करती थी, और अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में से इसकी डेट ऑफ परचेज से डेट ऑफ सेल तक की अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन निकला करती थी, ठीक है ना। और आपकी एंट्री हो जाती थी, कैश आप डेबिट करते थे और गेन या लॉस आपकी बैलेंसिंग फिगर आ जाती थी। हाँ जी, कुछ याद आया जी? कुछ याद आया कि नहीं? नहीं याद आ रहा? इतना भी नहीं याद आ रहा तो अल्लाह ही मालेगा फिर। अच्छा जी, तो कॉस्ट मॉडल के अंदर डिस्पोजल की जर्नल एंट्री ऐसे होती थी, लेकिन एफ ए आर वन में ही आपने रीवैल्यूएशन मॉडल भी पढ़ा और रीवैल्यूड एसेट भी तो बिकता था, आज भी बिका है। तो रीवैल्यूएशन मॉडल अगर हो जाए तो क्या-क्या चेंजेस आती हैं। ऐसे लगता है दीवारों को पढ़ा रहा हूँ, ऐसा लगता है एफ ए आर वन पढ़ा ही नहीं था। आई कैप ने भी कल कह दिया ना आपको कि पढ़ के आए, इसीलिए जी। रीवैल्यूएशन मॉडल के अंदर पता है ना, फिर नोटिफिकेशन आ गया एफ ए आर वन पास ज़रूरी है एफ ए आर टू के लिए, अनलेस के यही दो रह गए हों जी। एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन डेबिट होगी, उसी तरह से कैश डेबिट होगा, पी एन एल क्रेडिट होगा और एसेट की फिगर, एसेट का अकाउंट क्रेडिट होगा। लेकिन चेंज क्या आया था? चेंज, चेंज, चेंज क्या है? यहाँ पर हम लेटेस्ट रीवैल्यूड अमाउंट को माइनस करेंगे, लेटेस्ट फेयर वैल्यू कह लें, लेटेस्ट रीवैल्यूड अमाउंट, और अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट के अंदर डेट ऑफ परचेज से डेट ऑफ, हाँ डेट ऑफ, अच्छा हाँ डेट ऑफ परचेज नहीं, क्योंकि डेट ऑफ लास्ट रीवैल्यूएशन पर क्या होता है, जितनी डेप्रिसिएशन पड़ी होती है वो नील होकर ख़त्म शुद्ध मंगल बुध हो जाती है, यहाँ पर कुछ नहीं पड़ा होता, तो डेट ऑफ परचेज नहीं आ सकता। तो ये चेंज आया कि date of last revaluation date, last revaluation date, date से लेकर डेट ऑफ सेल तक, लास्ट रीवैल्यूएशन डेट से लेकर, ये तो सेम ही है, ठीक है, लास्ट रीवैल्यूएशन डेट से लेकर डेट ऑफ सेल तक। तो मैंने कहा ज़रा सामने फ़र्क आ जाए, डेट ऑफ परचेज से डेट ऑफ सेल तक अगर कॉस्ट मॉडल है, और अगर रीवैल्यूएशन मॉडल है तो डेट ऑफ लास्ट रीवैल्यूएशन से डेट ऑफ सेल तक, ठीक है सर। वैसे ही लिखे ना जैसा ऊपर लिखा हो, ज़रा हमें याद अच्छा हो जाएगा। अच्छा यार वैसे फ़र्क कोई नहीं पड़ता, ये मुझे लग रहा है कि ज़्यादा अच्छा लगेगा इस तरह मैं यूँ लिखूँ डेट ऑफ लास्ट रीवैल्यूएशन, ठीक है, ओके डन और सही है कि नहीं सही? उन्हें लिखना इनकार ही करता है। जी, फर्क समझ आ रहा है? अगर कॉस्ट मॉडल है तो accumulated depreciation date of purchase से डेट ऑफ सेल तक, और अगर रीवैल्यूएशन मॉडल है तो डेट ऑफ लास्ट रीवैल्यूएशन से डेट ऑफ सेल तक। कैश तो उसी तरह से, पी एन एल भी बैलेंसिंग आता है। एसेट अकाउंट में कॉस्ट तो पड़ी नहीं होती, क्या पड़ा होता है? लेटेस्ट रीवैल्यूड अमाउंट या फेयर वैल्यू, तो वही हम क्रेडिट कर रहे होते हैं। इसकी पिक्चर ले लें बेशक, इसको अप्लाई कर लेते हैं अपने सवाल में। अच्छा, एक एडिशनल बात, अगर रीवैल्यूएशन मॉडल हो और सरप्लस पड़ा हो तो जैसे डेप्रीसिएशन के वक्त सरप्लस पड़ा हो तो दो एंट्रीज होती हैं। रीवैल्यूएशन सरप्लस अगर पड़ा हो तो डिस्पोजल के वक्त भी दो ही एंट्रीज होंगी। पहली एंट्री तो एसेट को डिस्पोज करने की रिकॉर्ड कर ली, दूसरा उसका जो सरप्लस पड़ा रह जाता है, एसेट चला गया तो उसका सरप्लस ना छोड़ देना, उसको भी उठाओ और उठाकर फेंक दो जहां पे पहले जाता था। यानी एक एंट्री और भी होती है और वो होती है रीवैल्यूएशन सरप्लस को भी ख़त्म करो अगर कोई पड़ा है तो, नहीं पड़ा तो ना करो, सादा बात। एसेट बिक गया ना, एसेट बिक गया, अगर उसको कोई सरप्लस पड़ा है तो फिर वो नहीं पड़ा रहना चाहिए, तो एसेट गया, अगर कोई सरप्लस पड़ा है तो ये एंट्री होगी, नहीं पड़ा तो नहीं होगी, ठीक है ना। अगर कोई सरप्लस पड़ा है तो रीवैल्यूएशन सरप्लस को डेबिट करके रिटेन्ड अर्निंग्स को क्रेडिट कर लोगे, ठीक है जी। चलो इसकी पिक्चर अब आप बेशक ले लें। डिस्पोजल की जर्नल एंट्री है, कॉस्ट मॉडल में भी और रेवोल्यूशनरी मॉडल में भी। जी भाई चलें आप ख़त्म करें इस सवाल को, क्या ख्याल है सर? पहले शुरू तो करें, ख़त्म तो बाद में होगा। मैं कहता हूँ ये वाली एंट्री इस पे कर दें, फिर वहाँ दोबारा भी कर लेंगे, कोई मसला नहीं, ठीक है। ये एंट्री इधर कर ही लेते हैं। तस्वीर आपने खींच ली होगी, अब मैं डाटा लिख लेता हूँ। पी एन एल तो बैलेंसिंग किसी भी तरफ आ सकता है, वो देखते हैं जी। एसेट अकाउंट में से जाने वाले एसेट की लेटेस्ट रीवैल्यूड अमाउंट को क्रेडिट कर दो, कितना? इकतीस इकतीस इशारिया नौ दो। तो एसेट अकाउंट में से क्रेडिट क्या हुआ? इकतीस इशारिया नौ दो, ठीक है। उसके बाद अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में से डेट ऑफ लास्ट रीवैल्यूएशन से डेट ऑफ सेल तक की डेप्रिसिएशन ये भी डेबिट कर दो। डेट ऑफ लास्ट रीवैल्यूएशन है यकम जनवरी चौदह और डेट ऑफ सेल है यकम जुलाई चौदह, इसके दरमियान इसकी सिर्फ डेप्रिसिएशन है ही कितनी? पॉइंट सेवन सिक्स, क्योंकि यकम जनवरी चौदह पर तो सारी की सारी क्या हो गई थी? नील, इसीलिए तो यहाँ पर डेट ऑफ लास्ट रीवैल्यूएशन से डेट ऑफ सेल तक की डेप्रिसिएशन ले रहे हैं, तो कितनी आ गई? पॉइंट सेवन सिक्स डेप्रिसिएशन ही बता रहे हो ना? Point seven six step three में हम क्या करते थे जी, हम रिकॉर्ड करेंगे कैश को, तो उसने कहा था was sold for thirty million, तो कैश थर्टी आ गया। गेन है लॉस है? ओ my God, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में बैलेंसिंग फिगर चली जाएगी, जो कि आज क्या है, लॉस ऑन डिस्पोजल है जी। कितना? वन पॉइंट। अच्छा, अब ये है जर्नल एंट्री। अच्छा, अभी भी नहीं, अभी भी नहीं, ये तो हो गया डिस्पोजल। अच्छा, अब बात ये है कि आपके एसेट अकाउंट में से अलग से आपको निकलता नज़र आ रहा है thirty one point nine to और अक्यूमुलेशन अकाउंट में से अलग निकलता हुआ नज़र आ रहा है सेवन पॉइंट सेवन सिक्स, यानी डिस्पोजल तो हो गया रिकॉर्ड। वर्किंग में ये फिगर नज़र नहीं आ रही, वर्किंग में ये फिगर्स नज़र नहीं आ रही, कहाँ है तो यार, ये ऊपर नहीं लिख दिया, सॉरी, thirty one point one six और फोर पॉइंट वन। अच्छा, फिगर्स वही हैं। अच्छा जी, वर्किंग में तो डिस्पोजल के सामने नजर आ रहा है thirty one point one six, ये क्या हुआ है जी? एसेट अकाउंट कॉस्ट पे होता है, एक्यूमुलेशन अलग होती है, इसलिए एसेट अकाउंट अलग खाली हो रहा है, एक्यूमुलेशन अकाउंट अलग खाली हो रहा है, लेकिन यहाँ पर वर्किंग बुक वैल्यू पे बनी हुई है। देखो ना, यहाँ पे नेट ही तो किया है, इन दोनों को नेट किया है तो बुक वैल्यू आई है thirty one point one six. ये thirty one point one six working वाला अगर इधर देखना है आपने तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको इन्हें नेट करके देखना पड़ेगा कि ये एसेट हुआ क्रेडिट और ये अक्यूमुलेशन हुआ डेबिट, तो इनको नेट करो तो वही बनता है जो आपकी वर्किंग में नज़र आ रहा है। ठीक है, तो डिस्पोजल की वर्किंग में ये वो रिवैल्यूएशन की वर्किंग में ये एसेट अकाउंट में डिस्पोजल हो गया, कैश का आना इस वर्किंग में नहीं आता, पी एन एल भी इस वर्किंग में नहीं आता, ये प्रॉफिट गेन डिस्पोजल का गेन लॉस है, ये प्रॉफिट एंड लॉस में हम ले जाते हैं। डन हो गया। ठीक है, अगली बात देखो, ये एसेट पड़ा था, इसमें पड़ा था, निकाल के बाहर फेंक दिया, लेकिन इस सरप्लस में अभी इसका सरप्लस ही तो पड़ा रह गया है। अब वो कितना है, वो कितना है फोर पॉइंट वन, वो कितना है फोर पॉइंट वन, क्योंकि पॉइंट वन तो पहले रिटेन्ड अर्निंग में जा चुका है ना, पड़ा कितना हुआ है four point two minus point one, यही वाली फिगर ये एग्जैक्ट मैच कर जाती है, क्योंकि सरप्लस अलग और इसकी डेप्रिसिएशन अलग नहीं पड़ी होती कहीं पे। सरप्लस तो सरप्लस ही होता है, एक ही होता है। मसला इस एसेट में होता है कि यहाँ पर वर्किंग बुक वैल्यू भी हो रही है एसेट की और एसेट अकाउंट कॉस्ट पे अलग पड़ रहा होता है, एक्यूमुलेशन अलग पड़ी होती है, इसलिए ये फिगर तो मैच नहीं करती, लेकिन ये तो एज it is figure है forty one point four point one जो है ये एज it is उठाकर ले जाएंगे कहाँ पे, रिटेन्ड अर्निंग्स में। तो forty one four point one से रीवैल्यू सरप्लस डेबिट, जितना सरप्लस पड़ा हो इस डिस्पोजल से रिलेटेड वो सारे का सारा उठाकर फेंक दो, कहाँ पर, रिटेन्ड, जहां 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 आज तक जाता था वहां पर। ठीक है, तो वो इकट्ठी एंट्री करते हुए मैं दोबारा ये लिख दूंगा, लेकिन ये ज़रा चलो फ्लो में आ गया था काम तो यहाँ पर भी कर लें।
जी शुरू करें आप एंट्रीज।
सर हम रिवैल्यूएशन सरप्लस ईयर की लास्ट में या वो क्वेश्चन बताता है। तो सर इसके अंदर हम फोर पॉइंट टू नहीं करेंगे क्योंकि अभी तो mid of the year disposal हुआ है।
क्या फरमाएँ दोबारा?
सर मतलब कि mid of the year disposal हुआ है तो रिवैल्यूएशन सरप्लस फोर पॉइंट टू पड़ा हुआ है।
हम्म, हाँ, 4.2 ईयर स्टार्ट पे नहीं पड़ा हुआ, ईयर स्टार्ट रीवैल्यूएशन के दिन 4.2 पड़ा है, लेकिन 6 महीने एसेट इस्तेमाल हुआ, डेप्रिसिएशन की एंट्री नहीं करेंगे 6 महीने की,
सर छः महीने बाद ही करेंगे तो उसकी सेपरेट एंट्री करेंगे या
सेप करने लगा हूँ, सेपरेट करेंगे, सेपरेट करेंगे, ठीक है। लेकिन मसला क्या है, मसला है FAR-2 आ चुकी है, तो आप लोगों को ये याद ही नहीं है कि एंट्रीज करनी जो है वो इधर तो शायद काम चला लिया मैंने, डिस्पोजल था ना, ठीक है, लेकिन आपको पता है ये रीवैल्यूएशन के कॉलम में जो मूवमेंट्स होती हैं इनकी वजह से कौन सी वाली मूवमेंट, सरप्लस जब आता है वो वाली मूवमेंट, और जब ये ट्रांसफ़र होता है तो ये वाली मूवमेंट, ये मूवमेंट की तो एंट्रीज होती हैं। अब क्या करना है ये देख लेते हैं। फिलहाल तो सबसे पहला काम कर लें, इसके टोटे कर दें दो अदद, एक 30% और दूसरा 70%, ठीक है जी। सरप्लस के कॉलम में सबसे पहला मामला ये आ गया, 11.76 को तोड़ो,
Three point five two eight
3.52,
eight point two two three
8 point, तो सही से बोलो ना, मुंह में ना बोलो, 8 पॉइंट, ये सही है जी। एक बच्चा जब बोले तो बाकी कंफर्म किया करें, उसी को लिख ना लिया करें। यहाँ तक को मसला बोलो। उसके बाद ये मूवमेंट है 0.1 की, ये बन जाएगा 0.03 और 0.07। ये 4.1 को तोड़ो,
one point two three one point
हाँ 1.23,
two point eight seven
2.87, सही जा रहा है भाई बच्चा। उसके बाद ये 0.36 को तोड़ो,
point one zero eight zero eight
0.1 1 कर लो
point two five
और 0.25, दो तक ही चलो ना, आप दो से भी ना, ना आगे बढ़ जाओ, काफ़ी है ना दो जैसे। और एंड पर टोटल
two point one six
2.16, ज़रूरत कोई नहीं है वैसे, लेकिन चलो 5.0, इन दोनों का टोटल ये 7.2 ही होगा, क्योंकि अब मैंने क्या करना है, ये काम हो गया ना, अब मैंने इसको छुपा देना है, छुपाना ही है, काटना मत, बस लिखा रहे।
five point zero
मैंने इसलिए लाइन लगा दी ताकि आप एंट्री करते हुए इसको ना देखें, ठीक है। अब जब एंट्रीज करेंगे, पहली एंट्री ट्रांसफ़र की नज़र नहीं आती, दूसरी एंट्री होगी asset debit, TTL credit, surplus in OCI credit, सही है ना। चलो पहले करते हैं फिर लिखते हैं, पहले एंट्रीज करते हैं फिर लिखते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले यकम जनवरी 14 पर एसेट क्या हो रहा है, रीवैल्यू, तो पहले ट्रांसफ़र की एंट्री करें या रीवैल्यूएशन की? पहले ट्रांसफ़र की करें, पहले ट्रांसफ़र ऑफ अक्यूमुलेट एलिमिनेशन, हाँ, वो ट्रांसफ़र की बात कर रहा हूँ। एसेट को बुक वैल्यू पे तो लाएं, रीवैल्यू नहीं करना। तो पहली एंट्री होगी accumulated depreciation debit asset credit, ठीक है।
कितने से? ये ये यकम जनवरी चौदह डेट ऑफ रीवैल्यूएशन पे ये एकोमोडेशन पड़ी हुई थी, तो पहली एंट्री होगी एकोमोडेशन डेबिट एसेट क्रेडिट छब्बीस चारिया तीन दो। दूसरी एंट्री होगी एसेट डेबिट, यहाँ पे तो कुछ है नहीं, देखो कुछ है, छुपा दिया मैंने, लाइन लगाई है ना तो ये छुपा हुआ है, ठीक है, ऐसे इसको नहीं देखना। Asset debit eleven point seven six, D T L credit और सरप्लस इन ओसीआई क्रेडिट। उसके बाद इसकी एंट्री होती है, इसकी एंट्री वो भाई फिर भाग गया जब बात हो रही है तो वो भाई फिर कोई नहीं है, ठीक है। इसकी एंट्री होती है, क्या एंट्री होती है? डीटीएल डेबिट डीटीई क्रेडिट, लेकिन करेंगे नहीं, ऑटोमेटिकली हो जाती है। इसकी एंट्री करेंगे surplus debit retained earnings credit. इसकी एंट्री वही एंट्री हो रही है, बस तीन बार आ गई जो पहले करते थे। इसकी एंट्री होती है डीटीएल डेबिट डीटीई क्रेडिट, पर करेंगे नहीं, डीटीएल के लेजर में ऑटोमेटिकली ये एक्सपेंस की एंट्री हम वहाँ से फिगर निकालते हैं तो ये वहाँ ऑटोमेटिकली हो जाती है। इसकी एंट्री करेंगे, एंट्री करेंगे surplus debit retained earnings credit. ये क्या है? पॉइंट वन वन, इसकी भी वही एंट्री है, डीटीएल डेबिट डीटीई क्रेडिट होती है, लेकिन करेंगे नहीं, ऑटोमेटिकली हो जाता है। और इसकी एंट्री वही वाली surplus debit retained earnings credit. तो ये सारी एंट्रीज हमने अलग अलग करनी है, ठीक है। अब आपके जहनों में आ रहा होगा कि जी ये क्या किया हमने, तो भाई ये फिर यूँ समझ लें, ये समझ लें कि हमारा एफ ए आर वन का सवाल जब तक था तो मैंने उसकी डिस्पोजल की एंट्री आपको रिवाइज करवा दी, ठीक है ना। अब एफ ए आर टू में गए हैं तो उसकी अपनी एंट्रीज कर लेते हैं, ठीक है ना। ऐसे ही है ना, टैक्स को इन्वॉल्व किए बगैर तो यही बनते थे ना फिगर्स, तो ये मैंने एंट्री करवा दी, ये आपका एफ ए आर वन वाला सवाल सेम सवाल था, वही आपने रिवाइज कर लिया, ठीक है। अब जब हमने उधर एफ ए आर टू को इन्वॉल्व कर दिया है तो अब इसको छुपा लें। अब अपनी एंट्रीज करते हैं तरतीब से, यही जो बोली हैं एंट्रीज यही सारी की सारी हमने करनी भी है, ठीक है। तो शुरू हो जाओ भाई, एक ही साल है, यकम जनवरी दो हज़ार चौदह, पहली entry accumulated depreciation debit, asset नाम लिखा हुआ है तो एसेट ही चल, चलने दें फिर फिलहाल, ठीक है। डिस्पोजल आ गया था जरा जी, कितना एसेट डेबिट एक्यूमुलेशन डेबिट और चलो लिख लो ऑफिस बिल्डिंग लिख लो, ये लो ऑफिस बिल्डिंग्स, एसेट में ज़रा आसानी हो जानी थी मुझे।
Twenty six asset
ऑफिस बिल्डिंग्स क्रेडिट कितने से?
Twenty six point three two.
Twenty six point three two और twenty six point three two. उसके बाद रिवैल्यूएशन करेंगे यकम जनवरी दो हज़ार चौदह पर रीवैल्यूएशन की entry, asset debit DTL credit surplus in OCI credit. तो उत्ते एसेट लिख लिया, हुण रोला ही पिया रहना। Office buildings debit eleven point Seven six, DTL credit Three point five two, revaluation surplus OCI में जी Three point Eight point two three, sorry.
Eleven point seven six. Three point five two. और revaluation in O C eight point two three. Eight point two three.
Eight point two three. उसके बाद जी अब तरतीब वर्किंग के अंदर देखते जाएं, एंट्रीज करते जाएं। ये एंट्री होती है पर नहीं की, इसकी एंट्री क्या होगी डेप्रिसिएशन के साथ, यकम जुलाई 2014 पर इसको बेचने से पहले डेप्रिशिएट कर रहे हैं। ये 30 जून लिख लो, कोई मसला नहीं है, ठीक है, एक ही बात होती है। Depreciation debit accumulated depreciation credit कितने से जी, 0.76।
Point seven.
ये एंट्री मैं बोल, बोल नहीं रहा था मेरे ख्याल से, है ना, मिस कर गया, माजरत। डेप्रिसिएशन की एंट्री तो होगी ना भाई, डेप्रिसिएशन की होगी तो इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन की तरफ आएंगे, तो इसकी नहीं करेंगे, ये ऑटोमेटिकली हो जाती है, और ये सरप्लस की ट्रांसफर की करेंगे। माजरत, मैं शायद उस वक्त बोलते हुए मिस कर गया उसको जी। तो यकम जुलाई 2014 पर 0.07 की एंट्री होगी, revaluation surplus debit retained earnings credit
Retained earnings credit point zero
जी पॉइंट,
zero seven.
ज़रा जगह तंग है लेकिन फिर मुझे लग रहा है करंट टैक्स और डेफर्ड टैक्स की वर्किंग एंट्री मेरे से नहीं पूरी होनी, काफ़ी एंट्रीज हैं जी। पॉइंट जीरो सेवन। उसके बाद जी डिस्पोजल की एंट्री, यही अभी अभी सिखाई, डिस्पोजल की entry accumulated depreciation debit point, ये तो सेम होगी, मतलब सरप्लस में था ना, ठीक है, point seven six, cash debit thirty से और office buildings credit thirty one point nine two से। हाँ जी, कितना गेन आया था, लॉस आया था कितना जी, point one six, one point one six का पी एन एल में लॉस चला गया। ये एंट्री तो सेम ही होनी थी ना। और बोलो लड़ाई किसकी है, इस सरप्लस की जो टूटा पड़ा है। तो जब सरप्लस की एंट्री की तरफ जाते हैं तो फिर मसला आता है टैक्स वाला। तो ये एंट्री तो सेम ही होनी थी, ये एंट्री बिल्कुल सेम होनी थी, ठीक है। तो इकतीस इशारिया नौ दो लेटेस्ट रीवैल्यूड अमाउंट क्रेडिट की, date of last revaluation date of sale तक की, डेप्रिसिएशन डेबिट की, कैश डेबिट की और गेन लॉस आ गया। सही है ना, सही निकाला है ना, यही था ना पहले भी। आगे चलें, उसके बाद अब जितना सरप्लस पड़ा है उसकी एंट्री कर दो। तो पूरा तो 4.1 था, लेकिन हमने कहा नहीं नहीं इसको तोड़ दो, तोड़ के कहा इसकी एंट्री ऑटोमेटिकली हो जाएगी, तो रह कितना गया 2.87।
Eight seven.
तो यकम जुलाई 2014 पर revaluation surplus debit retained earnings credit 2.87 से।
Point eight seven.
उसके बाद depreciation debit accumulated depreciation credit 31 दिसंबर 14 पर कितने से जी? 5.62 से। और उसके बाद 31 दिसंबर 14 पर जी रीवैल्यूएशन सरप्लस डेबिट, ये ऑटोमेटिकली हो जाएगी, नहीं करते होते ये, और रिटेन्ड अर्निंग्स क्रेडिट 0.25 से। उम्मीद तो है दो एंट्री नीचे भी अब आ ही जाएंगी, ठीक है, औखे सौखे करके, करंट टैक्स और डेफर्ड टैक्स, ये दो एंट्रीज रह गई हैं। कोई मसला है तो पूछें जी भाई। डेप्रिसिएशन की एंट्री के सवाल वाले भाई, गॉट it, okay. अच्छा जी, अब टैक्स वाले क्या फरमा रहे हैं? टैक्स डेप्रिसिएशन इज अलाउड, यहाँ तक तो कोई मसला नहीं है ना? बोलो, यहाँ तक कोई मसला है तो बता दो मुझे। टैक्स, टैक्स वाले क्या कह रहे हैं जी? Tax depreciation is allowed at 10% on reducing balance with full year depreciation in the year of purchase while no depreciation in the year of disposal. Applicable tax rate आगे वो बात की बात है, तो इसका मतलब हम एक वर्किंग अब कर लेते हैं। वर्किंग वन हमारी हुई पड़ी है ना शुरू। वर्किंग वन कौन सी है? ये जो वर्किंग की है हमने डिस्पोजल इसकी रीवैल्यूएशन की, तो वर्किंग टू मैं टैक्स वालों का लेजर बना रहा हूँ जी, पीपीई का लेजर बनाते हैं टैक्स रूल्स के हिसाब से जी। यकम जनवरी 2014 पर ब्रॉट डाउन कितना है? कॉस्ट बताएं, एक सौ चौंसठ कितनी थी? एक सौ चौंसठ इशारिया बोलें पाँच, तो इसको क्या हो गया अब ये एक सौ चौंसठ इशारिया पाँच यकम जनवरी दस पे खरीदी थी हमने, डेट ऑफ परचेज निकाल चुके हैं ना। अब वो क्या कहता है जी, दस परसेंट रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड लगाओ। अब वो शॉर्टकट याद करें, हाँ जी, इंटू नाइन्टी परसेंट करेंगे तो ये इकतीस दिसंबर दस पे आ गया, फिर एक और नाइन्टी परसेंट किया तो इकतीस दिसंबर ग्यारह पे आ गया, इकतीस दिसंबर बारह पे आ गया और इकतीस दिसंबर तेरह पे आ गया। ये बात याद आई? शॉर्टकट लगवाया था क्लास में, पता नहीं ली हुई आपने ये क्लास, ये याद आया? ये क्या हुआ समझ आई है? एक सौ चौंसठ यकम जनवरी दस पे था, दस परसेंट डेप्रिशिएट होना है तो एंड पर नब्बे रह जाना है, फिर इस नब्बे का नब्बे करेंगे क्योंकि बुक वैल्यू पे रेट लग रहा होता है। ये काम हमने किया था, एक दिन आधा पौना घंटा इसी पे लगाया था, ठीक है, ताकि जब कभी ये आए तो यूज़ कर सकें। जी बोलें,
One zero seven point nine.
One zero seven point nine three ऐसा ही है। उसके बाद यकम जुलाई दो हज़ार चौदह पर एक एसेट डिस्पोज हो रहा है, ओए, ये भी बड़ी आसानी से हो जाना है। क्यों? उसने क्या कहा, क्या कहा है? Full month, full year depreciation in the year of addition while no depreciation in the year of disposal. इसका मतलब आया तो सारे के सारे एसेट यकम जनवरी चौदह को, यकम जनवरी दस को ही थे, तो दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह में तो डेप्रिसिएशन लेनी नहीं, दस में पूरी ले लेनी है, चौदह में कह रहा लेनी ही नहीं, तो सेम कितना थी जी कॉस्ट इसकी? थर्टी थ्री, सवाल ने बताया हुआ है जिसकी कॉस्ट कितनी थी? थर्टी थ्री, सही है। थर्टी थ्री इंटू इकतीस दिसंबर दस पे पहुंचाओ, फिर इकतीस दिसंबर ग्यारह पे, फिर इकतीस दिसंबर बारह पे, फिर इकतीस दिसंबर तेरह पे। जी twenty one point six five, यार एक कर लो यार, टाइम कम है। ट्वेंटी वन पॉइंट सेवन जी। उसके बाद अब चूँकि बुक वैल्यू पर एसेट अकाउंट हम बनाते हैं, जान छुड़ाते होते हैं अपनी, अलग अलग नहीं रखते इनको, तो डेप्रीसिएशन भी मुझे अब निकालनी पड़ेगी। डेप्रीसिएशन इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह पर वर्किंग करके निकाल लेते हैं और इकतीस दिसंबर चौदह पर हमारी कैरी डाउन बुक वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। लेकिन एक काम जो फ़ौरन हो सकता है वो है डिस्पोजल का अकाउंट टैक्स वालों के हिसाब से। एसेट अकाउंट में से क्या निकल कर इधर आ चुका है? ट्वेंटी वन पॉइंट सेवन की बुक वैल्यू, ठीक है। कितने का ये एसेट बिका है? कैश में तो कोई लड़ाई नहीं ना होती, ठीक है। तो क्या आ गया जी? एट पॉइंट थ्री पी एन एल में, और ये डिस्पोजल अकाउंट डेबिट हो रहा है, पी एन एल क्रेडिट हो रहा है, तो ये क्या है? गेन। हमारा शायद लॉस आया है, इनका गेन है, फर्क तो होता है, यही तो फर्क होता है, ठीक है। अब रह क्या गया जी? सिर्फ डेप्रीसिएशन एक्सपेंस। ये बिल्कुल जो बचपन में नहीं आप पढ़ा करते थे अकाउंटिंग में, ये वो काम चल रहा है। अब मैं वर्किंग टू पॉइंट वन करता हूं, डेप्रीसिएशन एक्सपेंस दो हज़ार चौदह का टैक्स वालों के हिसाब से। क्यों ऐसे करना पड़ रहा है? क्योंकि आपको याद होगा हम कहते थे on opening excluding disposals, book value of all assets है एक सौ नौ इशारिया नौ, तो सात इशारिया नौ माइनस ट्वेंटी वन पॉइंट सेवन, ये भी ओपनिंग बुक वैल्यू ही है क्योंकि इस साल में तो डेप्रिशिएट किया ही नहीं हमने इसको, ठीक है। तो opening book value of all minus opening book value of disposal into ten percent, answer is eight point six. Addition कोई हुआ है जी? नहीं। डिस्पोजल है तो सही, लेकिन उसकी डेप्रिसिएशन हम इस साल में ले नहीं सकते, मना किया उन्होंने, तो eight point six is the depreciation expense for the year.
क्लोजिंग बता दो। ये बैलेंसिंग आ गया सेवेंटी पॉइंट सिक्स। अब करने वाला काम जो आपने करना है वो करंट टैक्स और डेफर्ड टैक्स की वर्किंग करनी है। देखें अकाउंटिंग एंट्रीज तो सिर्फ उसने चौदह की मांगी थी, वो हमने कर दी। सिर्फ चौदह का नोट कह रहा है बना दो, इसका मतलब चौदह के लिए करंट टैक्स और चौदह के लिए डेफर्ड टैक्स की वर्किंग करनी है। इससे ज़्यादा तो नहीं करना ना जी, सिर्फ चौदह के लिए करंट टैक्स और चौदह के लिए डेफर्ड टैक्स। तो करंट टैक्स एक एक साल है ना, करंट टैक्स दो हज़ार चौदह के लिए कितना जी प्रॉफिट बिफोर टैक्स सवाल में गिवन, बोलो। Profit before tax for the year चौदह is hundred million. साथ साथ कर लें, उसके बाद कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लें। उसके बाद डेफर्ड टैक्स का ये वर्किंग नंबर फोर कर लेते हैं, और डेफर्ड टैक्स के मामले में माजरत के साथ आपको ओपनिंग भी चाहिए होगा और क्लोजिंग भी। तो D T L slash A as on इकतीस दिसंबर तेरह भी आपने निकालना है। क्या ख्याल है, निकालना है नहीं निकालना? क्योंकि यही तेरह का क्लोजिंग चौदह का ओपनिंग बनेगा और मुझे गिवन नहीं है। और दूसरी वर्किंग आपको करनी पड़ेगी D T L slash A as on इकतीस दिसंबर चौदह। मैं कहता हूँ कम से कम ये लिख लें, उसके बाद नोट आप बेशक घर से बनाइएगा, मैं कल उसको आगे पढ़ा तो सकता हूँ। अब अकाउंटिंग वालों की डेप्रिसिएशन रिवर्स करते हैं, टैक्स वालों की रिकॉर्ड करते हैं। साल कौन सा है? दो हज़ार चौदह। दो हज़ार चौदह वाले साल में हमारी डेप्रिसिएशन जो है वो सिर्फ पॉइंट सेवन सिक्स है। एम आई राइट? नहीं, फाइव पॉइंट सिक्स टू भी तो डेप्रिसिएशन है for the year. For the year छः महीनों की और ये फॉर the year बाकियों की, ठीक है। वो डिस्पोजल की सिर्फ छः महीने की आई है और इसकी पूरे साल की। तो बताइए जी, अकाउंटिंग ऐड क्या कर दें? अकाउंटिंग वालों की डेप्रिसिएशन वो यहाँ पे टोटल कर दो। बताओ कौन कौन से हिस्से हैं? Point seven six plus five point six two जी टोटल सिक्स पॉइंट थ्री एट, ये ऐड हो गया। लेस क्या करने देंगे हमें? अपनी वाली डेप्रिसिएशन टैक्स वाले अलाउ करेंगे, तो लेस कर दें टैक्स डेप्रिसिएशन जी एट पॉइंट सिक्स। उसके बाद हमें आया हुआ है इस साल में लॉस ऑन डिस्पोजल। टैक्स वाले कहेंगे इसको रिवर्स करो, तो लॉस माइनस हुआ होता है, ऐड बैक करेंगे अकाउंटिंग वालों का गेन ऑन डिस्पोजल, ये मार्कर को ना कुछ हुआ, मेरे पेन को कुछ हुआ पड़ा है, सॉरी लॉस जी कितना one point one six add हो गया। और लेस करते अगर टैक्स लॉस होता, लेकिन टैक्स वालों को तो क्या आया पड़ा है, गेन आया पड़ा है, तो ऐड हो जाएगा टैक्स गेन कितना, 8.3। उसके बाद शुक्र करिए ये सारा खाली है, क्योंकि अगर इधर से कोई हिट पड़ जाती पी एन एल को सरप्लस के आने पे या जाने पे, तो वो भी हमें revaluation gain reversal of loss basically, या रिवैल्यूएशन लॉस की यहाँ पर रिवर्सल करनी पड़ती है। ऐसा कुछ भी ना हुआ। तो बताइए जी करंट टैक्स फिर कितना हुआ,
One zero seven point
one zero seven point one zero seven point two four. कोई चीज़ रह तो नहीं गई? वन जीरो सेवन पॉइंट, इस पर लगाओ ज़रा tax at the rate of जी कितना आता है, 32.17। इसकी एंट्री होगी C T E debit, C T P credit. Defer tax में तो कोई मसला ही नहीं है। टैक्स बेस आपके सामने पड़ी है, ओपनिंग एक सौ सात इशारिया नौ और क्लोजिंग सतहत्तर इशारिया सात। टैक्स बेस तो सामने पड़ी थी ना, वो तो वहाँ ढूँढने जानी है। तो एक सौ सात इशारिया नौ और इक्कीस इशारिया नहीं सॉरी सतहत्तर इशारिया छः, ये टैक्स बेस है टैक्स वालों का ओपनिंग क्लोजिंग यहाँ से, ठीक है। अकाउंटिंग वालों का इकतीस दिसंबर तेरह पर एसेट कितने पे नज़र आ रहा होगा, एक सौ अठतीस इशारिया एक आठ, और इकतीस दिसंबर चौदह पर एक सौ बारह इशारिया चार पे। यही है ना दोनों कैरिंग अमाउंट्स बोलो। तो इकतीस दिसंबर तेरह पे पीपी की कैरिंग अमाउंट क्या है, वन थर्टी कितना था, point one eight, और इकतीस दिसंबर चौदह पर कैरिंग अमाउंट कितनी हो गई है, one one two point four zero, ठीक है।
eight point one eight बारह four
अब डिफरेंस जो है वो टैक्सेबल होगा, इधर भी डिफरेंस क्या है, टैक्सेबल है, क्योंकि कैरिंग अमाउंट टैक्स बेस से ज़्यादा है, तो दोनों सूरतों में डेफर टैक्स लायबिलिटी निकलेगी, ठीक है जी। तो नोट बन जाएगा अब, अब तो कोई मसला नहीं है, इसी सवाल को पूरा कीजिएगा, कोई होमवर्क नहीं दे रहा, ठीक है। और जो काम करवाया है उसको दोबारा ध्यान से देखना है, जो एडजस्टमेंट्स करवाई हैं, ठीक है। तो ये ये काम हमने एंड पे जो किया, ठीक है। पीपी को बुक वैल्यू पे, टैक्स वालों का बुक वैल्यू पर बना, किस तरह से बना, कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें। डिस्पोजल कैसे बना पूछ लें। ये सिंपल सी वर्किंग थी, कोई मसला है तो पूछ सकते हैं, यहाँ पर कल भी पूछ सकते हैं। ये क्लोजिंग निकलेंगे, डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी के लेजर का ये ओपनिंग बनाओगे, ये क्लोजिंग बनेगा और balancing figure deferred tax expense की आ जाएगी। तो करंट टैक्स और डेफर्ड टैक्स दोनों निकल आएंगे। नोट बनाइएगा, मैं कल नोट बनवाऊंगा क्लास में, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।